दोस्तों, आपका एक बार और स्वागत आपके अपने चैनल Competitive Help पर। Competitive Help आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेकर आता रहता है जिसमें आपकी Lucent की बुक से हमने हिस्ट्री के टॉपिक्स को कवर करना शुरू किया है। इंडस वैली सिविलाइजेशन हम कंप्लीट कर चुके हैं आपके साथ। अभी हमारा चल रहा है Vedic Civilization और हम पूरी रीडिंग ना कराकर सिर्फ इंपॉर्टेंट फिल्टर्ड क्वेश्चंस को कैरी करते हैं। यदि आपको लगता है कि ये कंटेंट सही है और जेन्युइन है तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम बड़ी, आ, मतलब डेली फिल्टर करके बनाते हैं कंटेंट। ऐसा नहीं करते कि रीडिंग करा रहे जिससे कि स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो, क्योंकि सारी चीज़ें कोई भी याद नहीं कर सकता। I don't know why coachings वाले जो होते हैं ऑनलाइन जो पता नहीं क्या इतने सारे स्टूडेंट को बहुत सारी चीज़ें पढ़ा देते हैं, तो जिससे कि स्टूडेंट जो है कंफ्यूज हो जाता है कि उसे करना क्या लाइफ में, उसको गोल नहीं पता चलता, वो अपना wandered he wanders hither and thither for the, for the success. तो हमारा एक चैनल Competitive Help आपकी जी जान से मदद करेगा और पूरी कोशिश करेगा कि आपका RRB ग्रुप डी एग्जामिनेशन या कोई भी SSC का एग्जाम हो आपके सारे क्लियर हो पाए। आगे बढ़ने से पहले आज की जो हमारी वीडियो है Vedic Civilization, जिसमें हम Vedic Civilization के आगे के पार्ट को कंप्लीट करेंगे। इससे पहले के पार्ट को हम देख चुके हैं Vedic Civilization के। बट आगे जाने से पहले, जैसा कि आप लोग जानते हैं, मोटिवेट रहना कितना लाइफ में इंपॉर्टेंट है और कंसिस्टेंट रहना, तो इसीलिए हम आपके साथ में कुछ ऐसी ही क्वोट्स, लाइंस आपके शेयर करेंगे ताकि आप ज़िंदगी में, जी हाँ, आप ज़िंदगी में एक ऐसे मुकाम को हासिल कर सके जो आपने सोचा है और जिसे आपको सोचना होगा डेली, तभी आप पा पाएंगे। Because ambition is the first thing in life that you should have with you yourself. Always listen before you speak. Learn to earn before you spend. Think before you write. Try and try before you quit and cry. Live your dream life before you die. I hope कि you will get success one day and you will be you will be motivating us, and we will we will very happy to see to you on the stage, on the podium. चलिए चलते हैं दोस्तों आगे। आज की हमारी वीडियो है अगेन वेलकम Competitive Help पर। आज हम शुरू करेंगे Vedic Civilization यानी कि वैदिक कल्चर के बारे में। Let me open first my marker and आप लोग सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को ताकि हम ये दिखा सके कि एजुकेशन भी किसी से पीछे नहीं है।
Due to this corona pandemic our education का जो रेट है, लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है। और हम और आप लोग में, स्टूडेंट्स में वो पावर है कि वो इसको सब्सक्राइब, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर, अब देखिए सब्सक्राइब करने से आप लोग सोचेंगे यार ये तो सर हमें उल्लू बना रहे हैं, अपना चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, लेकिन आप फील कीजिए, अगर आप खुद देखिए कि अगर चैनल जेन्युइन है और चैनल पे आपको अच्छी चीज़ सिखाई जा रही है तो इसमें कुछ बुरा क्या है, देयर इज़ नथिंग बैड। तो ये पहले खुद से पूछना, उसके बाद ही सब्सक्राइब करना। और अगर क्लास में लगे कि हाँ क्लास में वो इम्पोर्टेंट, वो एम्फेटिक कंटेंट है जो आपकी हेल्प कर सकता है, तभी सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि हम अपने सब्सक्राइबर्स को फुलफिल कर सकें और हमें ये ट्रस्ट हो जाए कि आज भी स्टूडेंट्स की कमी नहीं है, आज भी स्टूडेंट्स एजुकेशन में पढ़ रहे हैं। और स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा डाउन हो जाते हैं क्योंकि उनका सिलेक्शन हो नहीं पाता गवर्नमेंट एग्जाम से, तो स्टूडेंट टूट चुके हैं। तो टूटे नहीं, अपने आप को बना कर रखें। चलिए चलेंगे Vedic Civilization पर। ये स्टार्टिंग की लाइंस और ये टू ट्यून हो गए, मोटिवेशन ट्यून हम आप ही के लिए रखते हैं। चाहे तो हम डायरेक्ट भी शुरू कर सकते हैं वीडियो, बट नहीं, क्योंकि डेली मोटिवेट, डेली इंस्पायर होना आप, वो भी आपका एक इंपॉर्टेंट डेली पार्ट है। कल हमें वीडियो आपके लिए लेकर नहीं आ पाए थे, हमने भी अपनी कंसिस्टेंसी को ब्रेक किया। ओके, तो ये एक्चुअली बिकॉज ऑफ कुछ रीजंस की वजह से लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, उसकी वजह से हम नहीं ला पाए थे। बट आज जो हम वीडियो कवर करेंगे उसमें आपकी दो वीडियोस के इक्वल इक्विवेलेंट आपका कंप्लीट हो जाएगी, मतलब कल की भी आज की भी, वो पार्ट हम कंप्लीट करा देंगे आज ही। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो अभी क्या है कि हम आज देखेंगे उपनिषद। उपनिषद क्या होते हैं? उपनिषद, तो उपनिषद Vedic Civilization में आप लोग बुक खोल के बैठिए अपने पास, आपको दिखेगा उसमें उपनिषद क्या है, और सामने भी देखते रहिए उपनिषद क्या है। बेसिकली फिलोसॉफिकल टेक्स्ट होते थे। देखो सच्ची बात है कि उपनिषद क्या होते हैं, हमें एक लॉजिकल मैनर में समझना है, ये नहीं कि बुकिश मैनर में समझ लिया अच्छा दीज आर फिलोसॉफिकल टेक्स्ट, नहीं नहीं नहीं। In this manner we we won't be abled to learn in proper manner. Okay, so हमें क्या करना है, we we will try to understand what is Upanishad, और उपनिषद की जरूरत क्यों पड़ी है, क्या ये शब्द उपनिषद। दोस्तों उपनिषद क्या होते हैं, ये बेसिकली एक फिलोसॉफिकल टेक्स्ट होते थे। किसी बहुत पुराने दार्शनिक ने, जो बहुत पहले दार्शनिक हुआ करते थे, रिसर्चर्स हो गए, जो बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में विद्वान होते थे अपनी फील्ड में, तो वो फिलोसॉफिकल टेक्स्ट जिसने लिखे, बहुत कुछ फिलोसॉफिकल टेक्स्ट मतलब जो अपने आप में क्या है, यूनिक है, जो अपने आप में फिलोसॉफिकल है, मतलब कि बहुत रिसर्च करके उसको खोजा गया है। फिलोसॉफिकल टेक्स्ट होते हैं आपके, these are known as Vedanta, इन्हें वेदांत कहा जाता है। वेदांत, वेदांत क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब आपका वेदास, वेदास खत्म हुए उसके बाद में ये उपनिषद आए, मतलब जितने भी हमारे वेद थे जब वो खत्म हो गए, हमारे वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, ये सारी चीज़ें खत्म हुई, तो उसके बाद में हमारे उपनिषद आए। ओके, लिखा है ना, they came towards the end of the Veda. जब वेदा खत्म हुए तो उपनिषद आ गए। भाई वेद खत्म हो गए तो उनके बारे में इन्फॉर्मेशन कहाँ से आएगी? ये, ये फिलोसॉफिकल टेक्स्ट में ही उपनिषद में लिखी हुई थी सारी इन्फॉर्मेशन है।
कितने उपनिषद होते हैं टोटल अपने पास? 108। ये बहुत ज़्यादा रेलवे में पूछा जाता है question. This, this question has been repeated by the railway board by many times. Okay, 108, 108 Upanishad exist, exist करते हैं। अभी भी कुछ स्टूडेंट्स का डाउट होगा, सर उपनिषद तो हम अभी भी नहीं समझे। आप एक काम कीजिएगा, यूट्यूब को ओपन कीजिए और उपनिषद को समझिए कि उपनिषद रियलिटी में है क्या। ये ना कुछ फिलोसॉफिकल टेक्स्ट जो जैसे, अ, बहुत पायस बुकों में लिख दिए गए, मतलब कि होली बुक्स में लिख दिए गए। ओके, मतलब होली कंटेंट हो गया एक तरीके से, पवित्र कंटेंट होगा, पायस जैसे कहते हैं, P I O U S. Okay, तो वो उपनिषद हुए, फिलोसॉफिकल टेक्स्ट थे ये, मतलब जो दार्शनिकों के द्वारा लिखे गए। इनको वेदांता के नाम से भी जाना जाता है। टोटल 108 होते हैं ये। ये टॉपिक हमने देखा। लिटरेचर ऑफ वैदिक ट्रेडिशन, इसमें हमें याद रखना है सिर्फ 108 उपनिषद होते हैं और इनको वेदांता के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये वेदों के खत्म होने के बाद में आए। Okay, literature of Vedic tradition. अब उसके बाद में क्या हुआ, 600 बीसी से 600 एडी के बीच में कौन सा ट्रेडिशन आ गया, समय आ गया, साहित्य का आ गया, साहित्य। अब वेदों में साहित्य कहाँ से आया, मतलब अपनी एजुकेशन, ये सारी चीज़ें कहाँ से आई। तो हमने जब हमने जब Lucent की बुक आपने और हमने खोली तो हमने देखा कि भाई लिटरेचर में दो इंपॉर्टेंट चीज़ों को अ, क्या किया गया है, इलुस्ट्रेट किया गया है, वो है अपनी स्मृति और एक है अपनी श्रुति। स्मृति, व्हाट इज स्मृति? स्मृति का मतलब होता है, हम क्या कहते हैं, अपनी स्मृति को बढ़ाओ, अपनी याददाश्त को बढ़ाओ, ये होता है स्मृति। स्मृति by learning, Shruti by listening. जब आप किसी को सुनते हैं, जैसे आप अभी जहाँ भी बैठे हैं सुन रहे होंगे मुझे अभी, तो उसे कहते हैं श्रुति। जी हाँ, इन शब्दों का वर्णन आपके लिटरेचर में, यानी कि वैदिक ट्रेडिशन के लिटरेचर में किया गया, साहित्य में किया गया। जैसे हम जब स्कूल उसमें होते थे तो इंग्लिश वाली मैम कहती थी कि लिटरेचर की बुक निकालो बच्चों, तो वो साहित्य की बुक कहती थी, ना कि लैंग्वेज की। लैंग्वेज होगा तो अगर वो बोलेंगे लैंग्वेज की बुक निकालो बच्चों, तो हम क्या कहेंगे, लैंग्वेज में ग्रामर को निकालेंगे। ओके, ग्रामर प्रोवाइड करेंगे, वो ग्रामर की क्लास होगी उस दिन। तो लैंग्वेज मीन्स होता है ग्रामर, लिटरेचर मीन्स होता है साहित्य, जो अपनी रीडर की बुक्स होती थी। तो स्मृति और श्रुति हमने जाना, स्मृति means by learning and Shruti means by listening. यहाँ श्रुति, तो पहले लिटरेचर में इन शब्दों को डिफाइन किया गया और हमें तो सिर्फ समझना है कि, कि, अ, लिटरेचर वैदिक ट्रेडिशन कब से कब तक रहा, छः सौ बीस से छः सौ एटी तक रहा। टोटल कितने लिटरेरी वर्क्स एग्जिस्ट करते हैं वैदिक ट्रेडिशन में, तो टोटल छः लिटरेरी वर्क्स है। आप अपनी Lucent की बुक में देखेंगे तो छः है, लेकिन हमें वो सारे याद नहीं करने, हमें सिर्फ छः समझना है कि कितने लिटरेरी वर्क्स है, छः है, six. Who wrote the holy book Ramayana? अब होली बुक जो है एक पवित्र बुक है रामायण, सभी हिंदू धर्म वाले शास्त्र सभी जानते होंगे और मुस्लिम वाले भी, मतलब सभी देखो सारे धर्म, सारे धर्म ही अच्छे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई धर्म, अ, मतलब कि, अ, ऐसा है कोई वैसा नहीं, सारे धर्म अपने आप में क्या है, पवित्र है, सबकी एक इज्जत है, सब अपनी रिस्पेक्ट कंटेन करते हैं, सबके अपने कल्चर से। तो सभी एक क्या है, अपने सारे ही अच्छे धर्म है, सभी ही होली है, होली मतलब पायस है, सभी पवित्र है अपने।
तो हम लोगों को प्यार बना के रखना है, चाहे वो हमारा कोई भी हिंदू भाई हो, चाहे हमारा कोई वो मज़हब धर्म का हो, चाहे वो कोई किसी भी धर्म का हो। We are all Indians okay and हमें सिलेक्शन लेना है। तो उसके लिए हमें समझने होगी Lucent के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को, वो क्रक्स को जो हमने निकाले आपके लिए फिल्टर्ड करके। Who wrote the holy book Ramayana तो आपको सीधा आंसर आना चाहिए पेपर में वाल्मीकि। तो दोस्तों ये जो हम देख रहे हैं कि होली बुक रामायण रामायण क्या है? एक महाकाव्य है। ये ओल्डेस्ट एपिक माना जाता है, सबसे पुराना महाकाव्य महाकाव्य जो बहुत पवित्र हो, हिंदू धर्म में रामायण, वाल्मीकि वाल्मीकि के द्वारा लिखा गई थी इनको वाल्मीकि। तो याद रखना, कल को अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में who wrote the book Ramayana तो आप इजीली उस पर आंसर टिक कर पाएंगे एमसीक्यू में कि जी हाँ वाल्मीकि है, Valmiki Valmiki. Okay let's move to the next question. Mahabharat the longest epic okay Mahabharat longest epic इसे महाभारत, ये किसे, किसके द्वारा कंपाइल की गई? वेद व्यास। जो एक महाभारत, दो काव्य है, देखो महाकाव्य दो है टोटल टोटल दो महाकाव्य, एक अपना हो गया रामायण, इसे इंग्लिश में एपिक कहते हैं, एपिक एपिक ओके लेकिन रामायण जो है अपनी ओल्डेस्ट एपिक है ओके और जो अपनी महाभारत है वो लॉन्गेस्ट एपिक है ओके महाभारत क्या है अपनी? लॉन्गेस्ट एपिक, जिसको किसके द्वारा कंपाइल किया गया, मतलब अपने शब्दों में लिखा गया, तो वो है अपनी वेद व्यास। वेद व्यास ने लिखा था इन्हें महाभारत को, ठीक है। मतलब वेद व्यास ने कंपाइल किया था, कंपाइल मतलब कंपाइल किया था उसको इंटरप्री कंपाइल करना मतलब सारी चीज़ों को अपने शब्दों में पढ़ लिया भाई, संस्कृत संस्कृत में लिखा गया था क्योंकि उन्होंने तो उन्होंने वेद व्यास ने सही तरीके से उसको लिख दिया अपने शब्दों में कि हाँ भाई ऐसा ऐसा हुआ था, ऐसे ऐसे चीज़ें बताई गई है इसमें, ये सारी चीज़ें हमने ये कंप्लीट कर लिया। दो अपने महाकाव्य महाभारत और रामायण। रामायण क्या है बेसिकली अपनी वेद व्यास उसके द्वारा, उनके द्वारा लिखी गई है, क्या नाम है अपना बताइए, क्या क्या नाम है इनका? वाल्मीकि। और वेद व्यास ने कंपाइल किया है किसको? महाभारत को। याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, महा रामायण किस द्वारा लिखी गई है और वेद व्यास कौन थे जिन्होंने महाभारत को कंपाइल किया है। वो देखा था ना एक ना, नाटक आया करता था महाभारत महाभारत ओके। अब आता है how many Purans exist, how many Purans exist, तो टोटल 18 पुराण्स एग्जिस्ट करते हैं पुराण्स ओके। पुराण्स, अभी पुराण्स क्या होते हैं? ओल्ड पुरानी जो चीज़ें होती थी उन्हें पुराण्स कहा गया, पुरानी रीतियाँ, पुराने चीज़ें। ओल्डेस्ट पुराण जो होते थे अपना सबसे सबसे ओल्डेस्ट पुराण किसको कहा जाता है अपना? मत्स्य पुराण को कहा जाता है, पुराण, Matsya Purana. There are how many Upavedas exist, अब कितने उपवेदास एग्जिस्ट करते हैं? तो टोटल फोर है।
अभी हम जानेंगे उपवेदास क्या होते हैं। ओके, टोटल फोर उपवेदास एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। ये रहा उपवेदास क्या होते हैं बेसिकली, हमने ऋग्वेदा यानी कि आयुर्वेदा, ये देखो इधर मार्कर कहाँ गया, ये रहा आयुर्वेदा, गंधर्वेदा, धनुर्वेदा, शिल्पवेदा एंड अथर अथर्ववेदा। इनको, इनके ना, इनकी, इनको सिंप्लीफाई मतलब इनको और किस नाम से जाना जाता है, मतलब इनकी और दूसरी ऑक्सिलरीज क्या है, मतलब ये आपकी बुक में भी दे रखा है ऑक्सिलरीज वेदास, ऑक्सिलरी वेदास, तो वो क्या है उसके बारे में यहाँ पर हमारा डिस्कशन किया गया है। तो उपवेदा, अगर कल को आप ये वर्ड सुनते हो किसी से तो उपवेदा, अच्छा हाँ सर मैंने पढ़ा है उपवेदा, उपवेदा टोटल चार है, कौन कौन से पेपर में ऑप्शन दे देगा चार, उनमें से एक गलत कर देगा, आपको बताना होगा गलत कौन सा है, इसमें कौन सा उपवेदा नहीं है, तो आप टिक कर सकते हैं। चार उपवेदा है अपने, एक है अपना आयुर्वेदा, गंधर्वेदा, धनुर्वेदा, शिल्पवेदा। ये दोस्तों चीज़ें एक बारी में याद होने वाली नहीं है, आपको तकरीबन कईयों बार, पाँचों छः छः बार इन वीडियोस को देखना पड़ेगा, देन इसको कहीं आपको बेनिफिट देखने को मिलेंगे इसके। करेक्ट। तो हमने देखा कि आयुर्वेदा, गंधर्वेदा और धनुर्वेदा और शिल्पवेदा, ये क्या है हमारे चार उपवेदास थे। तो वेदास को ही उपवेदास किन्हें कहा गया? उपवेदास इनकी इनके सिंपल नाम्स को कहा गया, जो सिंपल हो इजी में बोलने में, ठीक है। तो सिंपल हो, जो इजी बोलने में सिंपल हो। जैसे अब इंग्लिश में कितने सारे वर्ड हो, कितने सारे मीनिंग होते हैं, लेकिन हम सिंपल मीनिंग यूज़ करते हैं। जैसे अब इंग्लिश में डांटने को स्कोल्ड भी कहते हैं और रिब्यूक भी कहते हैं, तो जिसको रिब्यूक ईजी लगता है रिब्यूक यूज़ कर लेते हैं, इसको स्कोल्ड अच्छा लगता है स्कोल्ड कर लेता है। तो ये है अपना Shilpveda, Atharvaveda, the science of wealth, okay. And the अब आता है अपना आयुर्वेदा। आयुर्वेदा को मेडिसिन का नाम दिया गया, देखो ये गंधर्वेदा को म्यूजिक का नाम दिया गया, गंधर्वेदा म्यूजिक ही होता है, धनुर्वेदा में आर्चरी की बात की गई है, और शिल्प शिल्पवेदा या अथर्ववेदा मतलब जिसे कहा जाता है धन, धनी कैसा हो जाता है उसके बारे में साइंस की बात की गई है। तो याद रखना medicine Ayurveda, music Gandharvaveda, archery Dhanurveda, Shilpaveda science of wealth, ठीक है। ज़िंदगी में किसी चीज़ की जल्दी मत करो, क्योंकि संयम से किया गया काम और डेली किया गया काम, कहते हैं ना कछुआ जीत जाता है, तो वो वाली आदत डालो अपनी। ये नहीं है कि जल्दी जल्दी कोर्सेज को we have we have completed the course okay all together and, तो वो वाली आदत नहीं होनी चाहिए। ज़िंदगी में सारी चीज़ें संयम के साथ और एक सहन शक्ति बना के रखो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे पल आएंगे जहाँ पर आप टूट जाओगे, ओके। तो वो चीज़ होनी चाहिए आप में, और भूल जाओगे कई बार भूलोगे, ठीक है। तो हमने जैसे उपवेदा पढ़ा और इतने सारे हम कैसे याद रखें, आयुर्वेदा, गंधर्वेदा, धनुर्वेदा, तो यार कोशिश करोगे you will win.
You will win, obviously you will win. बहुत सारे शब्द होते हैं इंग्लिश में, आप भूल जाओगे, फिर भी आपको याद आने पड़ेंगे, याद आएंगे कब, जब आप इंग्लिश बोलते रहोगे। चेन्नई के लोग भी तो इंग्लिश बोलते हैं अपने, वो हिंदी क्यों नहीं बोलते? और सबसे ज़्यादा वही अब्रॉड जाते हैं, फिर कंपनीज भी वहीं आती है सारी, सिस्को इसको जो अपनी फॉरेनर्स कंट्रीज है, सी एस एस कॉर्प। ओके, तो अभी क्या है कि यहाँ पे आ, तो याद रखना आयुर्वेद किस कौन से वेद से जुड़ा हुआ है? ऋग्वेदा से। गंधर्व वेदा किससे जुड़ा जुड़ा हुआ है अपना? सामवेदा से, सामवेद। धनुर्वेदा किससे जुड़ा हुआ है? यजुर्वेद। और शिल्पवेदा और अथर्ववेदा किससे जुड़ा हुआ है अपना? अथर्ववेद से। क्या रखना है इस चीज़ को आप लोग। तो उपवेदास, आई होप, आई होप कि ये जो कंटेक्स्ट है सबको समझ में आया। ओके, तो आप लोग इतनी चीज़ को रिवाइज़ कीजिएगा। ये हम कल पार्ट वन में कंप्लीट करने वाले थे, बट हम कंप्लीट नहीं कर पाए थे क्योंकि कल हमारे लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम थी, तो हमारी हम वो कंसिस्टेंसी के साथ में आपको कल क्लास नहीं दे पाए। तो आज हम दूसरे पार्ट को भी शुरू करेंगे। आज हम यहाँ से शुरू करते हैं, what was the name of six schools of Indian philosophy. तो चलिए चलेंगे। देखिए नीचे एक इंपॉर्टेंट लाइन भी लिखी हुई है, अगर आपने गौर किया हो, be consistent in your life towards your goal with acute plans. Okay, तो अपनी लाइफ में कंसिस्टेंट रहे, मेहनत करते रहे, and one day you are the future. Okay, and I always, I always say to everyone, हार मत मानो, मत मानो हार। बहुत बार ऐसा होगा कि आप भटक जाओगे अपने लाइफ से, आप सोचोगे यार मैं एक्टर बन जाता हूँ, एक्टर बनने के लिए भी, लेकिन दोस्तों आपको अगर आप मिडिल फैमिली से बिलोंग करते हो तो कई संघर्ष है आपके लिए, बहुत सारी आइडल्स है, उसको आपको क्रॉस करना है अपनी ज़िंदगी में। और you are one day you will reach, जरूर पहुँचोगे आप, शाहरुख खान के साथ खड़े होगे आप, सलमान खान के बगल में, सब सबके साथ होगे आप। But be motivated, be, be consistent in your life. चलिए, what was the name of six schools of Indian philosophy. तो अब ये एक टॉपिक आएगा, आप जब Lucent पढ़ रहे होगे तो इसमें दिखाया गया है what was the name of six schools of India. अब देखो पहले समय क्या होता था कि आ, जो एंशिएंट टाइम हुआ करता था अर्ली वैदिक एज का, उसमें क्या था कि अपना आ, मतलब जो पहले का समय का था वेदास के, तो जब ये आ, उस समय तो आर्यंस की बात चल रही है, क्योंकि वैदिक कल्चर में आर्यंस की बात की गई है कि आर्यंस आए थे सप्त सिंधु में, पंजाब वाले रीजन में। तो उस समय जितने भी विद्यार्थी होते थे वो एजुकेशन कैसे ग्रहण करते थे? तो वो उस समय ऋषि मुनियों की कुटियों जो कुटीर होते उसमें जाया करते थे और वहाँ पे जाके शिक्षा ग्रहण करा करते थे। तो उसी के बिहाफ पे इंडियन फिलोसॉफी मतलब भारतीय दार्शनिकता के भारतीय दार्शनिकता के टोटल छः छः स्कूलों के नाम हमें बताने हैं। What was the name of six schools of Indian philosophy तो अगर इंडियन फिलोसॉफी में इंडियन फिलोसॉफी में मतलब हमारा जो ये सेक्शन चल रहा है लिटरेचर का, यानी कि अपने वेदास का, इसमें इंडियन फिलोसॉफी के छह स्कूल्स का नाम बताया गया है, सात दर्शन बोला गया सात दर्शन। सात दर्शन, अभी सात दर्शन क्या है? के चलिए जानते हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट है और इसमें तो क्वेश्चन पुट अप होता है। मेरे को भी अब मैं मैं कराना नहीं चाहता था ऐसी चीज़ें बट क्या है कि ये क्वेश्चन आ जाता है इसमें से तो मैं करा रहा हूँ इसी बिहाफ पर। ओके तो चलिए चलेंगे। और there are six schools of Indian philosophy known as Shat Darshan. इन छः स्कूल्स को इंडियन फिलोसॉफी की छः स्कूलों को सात दर्शन के नाम से जाना जाता है। तो ये दर्शन हो गए मतलब स्कूल्स जिन्हें दर्शन के नाम से जाना जाता है। ये फाउंडर कौन थे जिन्होंने इसकी स्थापना करी और बेसिक टेक्स्ट क्या लिखे गए थे इसमें। तो इसमें सांख्य दर्शन आता है। पहले सांख्य दर्शन एक दर्शन था मतलब स्कूल था एक तरीके का, स्कूल का नाम है। और ये इसके फाउंडर थे कपिला, महर्षि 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 कपिला, ये इसके स्थापक थे। और इसमें सांख्य सूत्र के बारे में सिखाया जाता था, सांख्य सूत्र मतलब कि एक तरीके का टेक्स्ट होता है, एक तरीके का लिखने का तरीका होता है, वो सिखाया जाता था। जैसे हमने ए बी सी डी सीखा है ना, ऐसे हमने आ बड़ा आई बड़ी, ऐसे सांख्य सूत्र सिखाए जाते थे उनको। ऐसी योगा दर्शन जो पतंजलि इसके फाउंडर हैं, ओके, पतंजलि महर्षि पतंजलि। और योगा की सबसे पहले स्टार्टिंग इन्होंने ही की थी, यहीं से योगा की पहली क्लास स्टार्ट हुई थी। योगा क्या होता है, योगा की फाउंडेशन यहीं से सारी योगा। आज हमारे बाबा रामदेव जी जो है, बाबा रामदेव जी ने ये देखो कितना प्यारा नाम उठाया है, यानी कि देखो वो पढ़े लिखे हैं पूरे, अच्छे से पढ़ाई ली है उन्होंने। और जनता शायद जिन्होंने पढ़ाई नहीं की, इसलिए आज पतंजलि कितना ज़्यादा फेमस ब्रांड है, ओके। तो योगा दर्शन पतंजलि इस, इनके फाउंडर थे योगा दर्शन के, और सबसे पहले योगा की इनिशिएशन यहीं से हुई, योगा जो आज हम लोग करते हैं योगा। न्याय दर्शन के स्थापक कौन थे, ये भी स्कूलों के नाम है जितने चल रहे दर्शन। अक्षपाड़ा गौतम ये इसके फाउंडर थे, और ये इसके बेसिक टेस्ट कैसे सिखाए जाते थे लोगों को, बच्चे स्टूडेंट्स को, न्याय सूत्र इसमें सिखाया जाता था। और वैशिका दर्शन इसके फाउंडर थे उलूका कन्नड़, ठीक है। इसके जो बेसिक टेक्स्ट कैसे सिखाए जाते थे, वैशिका सूत्र के बारे में सिखाया जाता था इसमें। ये वाला इंपॉर्टेंट है मीमांसा वाला। मीमांसा जैसे पूर्व मीमांसा भी कहते थे, इसके जो फाउंडर थे महर्षि जैमिनी थी, जैमिनी। तो जैमिनी जो होते हैं वो इसके फाउंडर थे, और पूर्व मीमांसा सूत्र बेसिक टेक्स्ट इसमें सिखाए जाते थे। लास्ट वेदांत उत्तरा मीमांसा, वेदांत बोल रहे उत्तर मीमांसा, इसके कौन थे फाउंडर? बदरायन। और इसके जो अपने वो थे बेसिक टेक्स्ट, वो कहते हैं ब्रह्मसूत्र और वेदांत सूत्र, ये थे इसके। तो ये दोस्तों थोड़ी सी प्रॉब्लम तो मतलब प्रॉब्लम्स हो गई ऑब्वियसली मानता हूँ मुझे भी हुई थी स्टार्टिंग प्रॉब्लम्स की जब मैं याद करा करता था अपने टाइम पे तो, लेकिन आपको सिलेक्शन में यही एक हेल्पफुल होने वाली है। एंड आई होप कि आप हर चीज़ को समझते चल रहे हैं। Vedic age is divided in two parts. Okay, marker कहाँ गया, एक सेकेंड। वैदिक एज को क्या करा गया, टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया, ये ओके मार्क। वैदिक एज को अब देखो यहाँ पे हमने इतना कवर कर लिया, यहाँ पे छह स्कूल आप याद कर लेना कौन कौन से छह स्कूल थे, सांख्य दर्शन, योगा दर्शन, न्याय दर्शन, वैश्य दर्शन, वैशिका दर्शन, मीमांसा बहुत इंपॉर्टेंट है, मीमांसा जैमिनी याद रखना, और फाउंडर थे इनके फाउंडर को याद रखना, और इनके दर्शनों को नाम को याद रखना, बस इतना काफ़ी है। बेसिक टेक्स्ट अगर पूछ लेगा बहुत हार्ड जब पेपर करना चाहेंगे एग्जामिनर्स जो है। ओके, वैदिक एज को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, अर्ली वैदिक एज और later Vedic age. Early Vedic age की टाइम लाइन थी फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से लेकर थाउजेंड बीसी तक की। अर्ली वैदिक एज में जो नॉलेज का जो सोर्स हुआ करता था, लोग बाग पढ़ा करते थे और विद्यार्थी पढ़ा करते थे, तो उनके पढ़ने का स्रोत क्या होता था, वो लोग कुछ ना कुछ एजुकेशन तो आ, क्या करते होंगे, कंज्यूम कंज्यूम करते होंगे। तो which is known as the major source of knowledge of early Vedic age. Okay, और इनमें से कौन अर्ली वैदिक एज का एक मेजर सोर्स जाना जाता है? ऋग्वेदा। ओके, ऋग्वेदा, ऋग्वेदा को मेजर अर्ली सोर्स जाना जाता है, मतलब कि सबसे पहला नॉलेज का जो स्रोत, मतलब कि अगर ये अर्ली वैदिक एज के लोग पाए गए, आर्यंस पाए गए इनके अंदर, तो जो आर्यंस थे वो नॉलेज कैसे ग्रहण करते थे, किस वेद से नॉलेज ग्रहण करते थे, क्योंकि वेदों के बारे में यहाँ पर क्या किया गया है, मेंशन किया गया है, तो वो थे ऋग्वेद, ऋग्वेद से। ओके, ऋग्वेद यहाँ पे था मेजर नॉलेज सोर्स था, जिसके थ्रू क्या कर, किया जाता था, नॉलेज को एक्वायर किया जाता था, ऋग्वेद। और ऋग्वैदिक पीपल किनको, किस, किन्होंने अपने आप को ऋग्वैदिक पीपल कहा, who said themselves as Rigvedic people, तो आर्यंस ने अपने आप को ऋग्वैदिक पीपल के नाम से कहा, ऋग्वैदिक पीपल। आज की लास्ट स्लाइड, ओके, लास्ट नहीं मतलब इससे एक और लास्ट बचेगी, उसको भी कंप्लीट करेंगे। ओके, तो अभी हम जानते हैं यहाँ पे अपना at which area Aryans were confined in the India. अब भाई जब हमने देखा अर्ली वैदिक एज आया, हमने देखा वैदिक एज को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, यहाँ पे ये देखो वैदिक एज को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया, early Vedic age this one and later Vedic age. तो अर्ली वैदिक एज जो होता है अपना, आ, उसमें अर्ली वैदिक एज में तो चलो ठीक है, अर्ली वैदिक एज में तो सेंट्रल एशिया की कई साइडों में वो लोग फैले हुए थे हमारे, लेकिन धीरे धीरे करते करते वो लेटर वैदिक एज तक भी लोग हमारे आर्यंस आ चुके थे, फैल चुके थे। तो लेटर वैदिक एज में जो इंडिया के कौन कौन से पार्ट्स में वो आकर फैले, तो सबसे पहले वो सप्तसिंधु में ही आए थे, लैंड ऑफ सेवन वहीं तक वो सीमित थे, उसके आगे नहीं कहीं फैले वो।
ठीक है। और सेवन रिवर्स कौन कौन सी है? सतलुज, रावी, चेनाब, बेयास, बस नाम देख लो एक बार को, कल को पेपर में क्वेश्चन आएगा तो इनमें से कौन सी रिवर अपनी सेवन रिवर्स का पार्ट नहीं, सब संधु को तो आप बता सकते हो ये रिवर नहीं है, मतलब मान लो ये तो है सारी, कोई दूसरी रिवर दे देगा तो ये तो पार्ट है सतलुज, रावी, चेनाब, बेयास, झेलम, इंडस, सरस्वती सेवन। सरस्वती क्या हो चुकी है? गायब हो चुकी है, सरस्वती दिखाई नहीं देती, ठीक है, मतलब एग्जिस्ट करती है बट वो दिखाई नहीं देती, ठीक है। तो ये है। अब देखो आप लोग you will be thinking that what we are doing, यार हम तो रट रहे हैं और हम थियोरेटिकली समझ रहे हैं। दोस्तों मैंने पूरी कोशिश की है, प्रैक्टिकली भी उसको रिलेट किया कि ऋषि मुनियों के आश्रम में जाके स्कूलों में पढ़ा करते थे, स्कूल कौन कौन से नाम होते थे, पहले ऐसे ही नाम होते थे, संस्कृत भी चला करती थी पहले तो, बट जो आपके Lucent की बुक में एज it is mention किया गया है और एक फिल्टर्ड कंटेंट आपको दिया जा रहा है, ठीक है। Lucent की बुक पढ़ लीजिए या तो आप ये कंटेंट पढ़ लीजिए, आपको सारा फिल्टर्ड कंटेंट यहीं मिल जाएगा और क्वेश्चंस की फॉर्म में, ओके। और अगर जेन्युइनली, क्योंकि हम लोग अगर कोई भी यूट्यूब चैनल रखते हैं तो हम लोग इंसान को परख लेते हैं कि इंसान की बातों से इंसान को आ, उसकी वो क्या नॉलेज दे रहा है, वो क्या कंटेंट लोगों को अपने स्टूडेंट के लिए शेयर कर रहा है। अगर आपको लगता है ना कि जेन्युइन कंटेंट और जेन्युइन मेरी वॉइस और जेन्युइन मैं सब समझाता हूँ, तो सब्सक्राइब करो और एजुकेशन को दिखा दो कि एजुकेशन में आज भी कितनी ताकत है, एजुकेशन को बहुत आगे पहुँचा दो। Lucent, Lucent पढ़कर, जो Lucent यहाँ से पढ़ो और Lucent से अपने ड्रीम्स को, ड्रीम्स को, ड्रीम्स पालो, ओके। और which battle is known as battle of ten kings. अब टेन किंग्स की बैटल मतलब दस राजाओं ने एक साथ लड़ाई करी थी, दस राजाओं के बीच में लड़ाई हुई थी, तो दस राजन वार कहा जाता है। विच बैटल, कौन सी बैटल को दस राजन वार कहा जाता है, जिसमें दस राजाओं ने लड़ाई करी थी, लड़ाई लड़ी थी। बैटल ऑफ टेन किंग्स, दस राजाओं की लड़ाई हुई थी आपस में। इधर हो गए पाँच अपने, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अभी तो मैंने ऐसे हायरार्की बना दी है, हायरार्किकल स्ट्रक्चर थ्री फोर फाइव, तो इनके बीच में क्या हुआ अपना लड़ाई लड़ी गई, ठीक है। तो लड़ाई लड़ी जा रही थी, मतलब अपने मतलब सब दसियों के बीच में लड़ाई लड़ी जाती थी, तो इसे दस राजन वार बोला गया। और ये जो वार जो लड़ी जा रही थी ये आर्यंस के बीच में ही लड़ी जा रही थी, मतलब आर्यंस आपस में एक दूसरे लड़ रहे थे, मतलब उनकी कुछ आपसी विवाद होंगे जिनको लेकर लड़ाई हो रही थी उनकी। जैसे घरों में भी कभी अगर आपसी विवाद हो जाते हैं, चाचा चाची और ताऊ ताई, इन सब चीज़ लोगों में, और, और मतलब इन सब लोगों में हो जाते हैं ना जैसे, तो ऐसी इनमें विवाद हुए थे आर्यंस में ही, इसे कहते हैं इंग्लिश में इंटरनिसाइन, इंटरनिसाइन डिबेट्स हुई थी। इंटरनिसाइन डिबेट्स को लेकर इनमें कुछ इंटरनिसाइन डिबेट्स को लेकर इनमें आपस में लड़ाई हो गई थी। ये जो वार है दस राजन वार, दस राजन वार किन के बीच में, आर्यंस के बीच में ही लड़ी गई थी, क्योंकि कुछ इंटरनिसाइन डिबेट्स हुई थी इनके बीच में। इंटरनिसाइन याद रखो ये क्या होता है, आपसी विवाद जो हो जाते हैं किसी चीज़ को लेकर। तो हमने ये इतनी सारी चीज़ें देखी यहाँ तक।
आज की लास्ट स्लाइड और उसके बाद में हम चलेंगे, कल मिलेंगे आप लोगों से और अपने कंटेंट को कंटिन्यू रखेंगे। कल हम आपके लिए मैथ या आपके लिए कोई ऐसा ही, ऐसी ही मतलब कि RRB ग्रुप डी में जो आपको मदद कर सकते हैं, मैथ के क्वेश्चंस लेकर आएंगे, क्योंकि मैथ के क्वेश्चंस भी बहुत टाइम से नहीं हुए हैं। ओके, तो ऋग्वैदिक नेम पेपर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कि ऋग्वैदिक नेम और मॉडर्न नेम और रीजन, तो ये याद कर लेना। याद मुझे भी नहीं है, शायद जनरली कहता हूँ क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मुझे भी पूरी तरीके से याद नहीं क्योंकि मैं भी अभी भूल जाता हूँ। तो बट यहाँ पे क्या है, सिंधु, वितास्ता, असिकानी, विपास, परुष्णी, सतुद्री, सरस्वती, दिष्ट, दिशावदी, कुभा, सुवास्तु, क्रूमू और गोमती। ये क्या होते थे हमारे जो आज नदियों के नाम है, मॉडर्न नेम ये इंडस, इंडस को पहले क्या कहा जाता था? सिंधु। झेलम को पहले क्या कहता था? वितास्ता। चेनाब को ओल्डेस्ट टाइम में ऋग्वैदिक नेम क्या दिया गया था? इस नाम से बोला जाता था असिकानी। ब्यास को ओल्डेस्ट टाइम में ऋग्वैदिक नेम में क्या दिया गया? विपास। ये सारी नदियों को पहले जितने भी rivers, the rivers which are mentioned, which mentioned here, basically known as these names in the past days, okay, at that A D B C time. Sutlej को सतुद्री, सरस्वती को सरस्वती, घाघर दिष्टवे दिष्टवती, दिष्टवती, काबुल कुभा, स्वाति, सु, सुवस्तु, कुरम, कुर्रम अपने क्रूमू, गोमल, गोमती को कहा जाता था। और ये कहाँ कहाँ थी? इंडस अपनी पंजाब, पंजाब, झेलम पंजाब, चेनाब पंजाब, ब्यास पंजाब, रेवी पंजाब, सतलुज पंजाब, सुतलज पंजाब और अपना सरस्वती, सरस्वती राजस्थान और घाघर राजस्थान में। घाघर राजस्थान में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। घाघर कहाँ है नदी? राजस्थान में। काबुल अफगानिस्तान, स्वाति ओके अफगानिस्तान, कुर्रुम अफगानिस्तान और गोमल अफगानिस्तान में है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमेशा किसी भी चीज़ को बोलने से पहले, किसी भी चीज़ को बोलने से पहले हमेशा सोचो कि आप बोलने के जा रहे हो। इसलिए जो मैं कोट्स बोलता हूँ, always listen before you speak, learn to earn before you spend, okay, और थिंक बिफोर यू राइट, किसी चीज़ को लिखने से पहले try and try before you quit and cry, live your dream life before you die. तो चलिए, आप लोगों का प्यार सपोर्ट इसी तरीके से मिलता रहे और हम लोग अपने जल्दी से जल्दी सब्सक्राइबर्स को पूरा कर ले, ताकि हमें ये ट्रस्ट हो जाए कि हाँ आज भी एजुकेशन और गवर्नमेंट एस्पिरेंट्स की कमी नहीं है और वो जेन्युइन कंटेंट को पढ़ना चाह रहे हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा जेन्युइन कंटेंट दूँ। मैं यूट्यूब में मैंने बहुत सारे टीचर्स को देखा जिस तरीके से मिसलीड करते हैं, I am very displeased to see this.
I have no words, मैं क्या कहूँ इस बारे में, लेकिन मैं कहना ही चाहता, ठीक है, सब लोग संघर्ष कर रहे हैं लाइफ में, हर ना कोई ना कोई जूझ रहा है। और तो चलो, अगर आपको वीडियो पसंद आई, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना कि इसमें क्या आपको गुड लगा, क्या आपको बैड लगा। और और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, thank you so much,
Good bye.
thank you, thank you so much.
ज़िंदगी में स्टूडेंट्स को हमेशा मोटिवेट रहना चाहिए, क्योंकि मोटिवेशन एक ऐसी चीज़ है जो हर पल आपकी मदद करेगी। हम लोग अपने रास्ते में कई बार गिरते हैं, कई बार हार जाते हैं, लेकिन जेन्युइन कंटेंट लाइफ में क्या करना है, सिर्फ you only, no one can.
I hope.
कि स्टूडेंट सब लोग सक्सेस पालें।